प्रभु का वचन कहता है रोमियो के नाम संत पौलुस के पत्र अध्याय दस वाक्यांश सत्रह में, विश्वास सुनने से, मसीह के वचन की सुनने से आता है। जी हाँ मेरे प्यारे दोस्तों, मैं जानती हूँ कि आप सब मसीह में विश्वास करते हैं, पर इस विश्वास को और गहरा करने के लिए प्रभु ने अपना सुंदर वचन हमें दिया है ताकि हम उसे पढ़ें, उसे जानें, उसे परखें और अपने जीवन में उसका पालन करें। और जब हम ये करते हैं, हमारा विश्वास प्रभु में, मसीह में और भी गहरा हो जाता है। तो आइए शुरुआत करते हैं, एक कदम और लेते हैं हमारे विश्वास को गहरा करने के लिए through this National Family Bible Quiz, which is organized by Atmadarshan T V, उत्तर भारत की आत्मीय धड़कन Atmadarshan, Powered by Peter Claver Sisters and F C C Congregation Amla Province and co-powered by S V D Congregation I N C Province. So प्यारे दर्शकों, मैं आपकी होस्ट Steffy Swami स्वागत करती हूँ तहे दिल से आप सभी का to another episode of National Family Bible Quiz. और मैं ये बताना चाहती हूँ हमारे प्यारे व्यूअर्स को कि आपका निरंतर प्यार जो हमें मिल रहा है सभी ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स पे, उसके लिए हम आपको बहुत बहुत धन्यवाद देते हैं। इसी तरह आपका प्यार बढ़ाए रखें और हमें एनकरेज करते रहें कि हम प्रभु का वचन आप सभी तक पहुंचा सके। तो आज के एपिसोड की शुरुआत करने के पहले देख लेते हैं कि आज के हमारे पार्टिसिपेंट्स कौन हैं जो आज इस मुकाबले में आमने सामने आने वाले हैं। तो मैं स्वागत करना चाहूंगी हमारी सबसे पहली टीम का, that is team Saint Matthew, जो कि आए हैं Saint Vincent Church Bilaspur Parish, Raipur Diocese, Chhattisgarh से। सो जोरदार तालियों से स्वागत कीजिए Mister Pradeep Minj and Missus Sujita Minj का। हमारी अगली team that is team Saint Mark आए हैं from Khandwa Parish, Khandwa Diocese, Madhya Pradesh से। It is a mother and daughter duo. Please put your hands together for Missus Samoti Kapil and Ashrita Kapil. Next we have our team Luke, जो कि आए हैं हमारे very own Nandanagar Indore Parish, Madhya Pradesh से। Put your hands together for the mother and son duo, Mister Sarthak Paul and Missus Pooja Paul. And at the end, but certainly not the least, we have our team John, जो कि आए हैं बेटमा पैरिश, इंदौर, मध्य प्रदेश से। तो जोरदार तालियों से स्वागत कीजिए mister Nirdosh Minj and Missus Anjana Minj का।
तो मैं हमारी सभी टीम से जानना चाहूंगी कि कैसा फील कर रहे हैं दोबारा हमारे मंच पर आकर, क्या अलग लग रहा है, क्या नया लग रहा है? टीम सेंट मैथ्यू, आप बताना चाहेंगे?
मतलब थोड़ी सी नर्वस फील हो रही है, बट देखते कितनी तैयारी की है।
एग्जाम के पहले वाली टेंशन है, क्या आने वाला है क्वेश्चन पेपर में नहीं पता।
यस, <laughs> थोड़ी सी नर्वस फील है।
And team Saint Mark, what about you? Confident है?
प्रभु को महिमा मिले,
Praise the Lord. Yes, that's the spirit and that is what we want कि सभी महिमा, सभी आदर सिर्फ और सिर्फ प्रभु की हो। एंड पूरी तैयारी के साथ आए हैं।
वो तो प्रभु जो चाहेंगे वही हो सकता है।
टीम सेंट जॉन, आपका क्या ख्याल है? तैयारी में कहीं कमी, कुछ ऐसा लगा कि और पढ़ना चाहिए था?
पढ़ा तो इतना ज़्यादा नहीं है, बस ऊपर देख के आए हैं।
अच्छा, उत्तर देखकर आए हैं। अच्छा, so what about team Saint Luke, आपको कैसा लग रहा है?
Really excited.
Excited?
Yes.
Nervousness zero?
Zero.
Zero! Wow, that's the first time that we have someone who is saying कोई नर्वसनेस नहीं है। एंड uh, मैं दर्शकों को याद दिलाना चाहूँगी कि राउंड टू में भी आपने बहुत कॉन्फिडेंटली खेला था एंड बहुत कॉन्फिडेंटली आपने सभी क्वेश्चंस का आंसर किया था। सो let's hope कि वो कॉन्फिडेंस आगे भी बरकरार रहे। So all the best to all the teams. हम प्रभु से यही प्रार्थना करते हैं कि आप लोग बहुत अच्छे से खेलें, सोच समझ के खेलें, क्योंकि इस बार राउंड्स थोड़े से डिफरेंट हैं, थोड़े से ट्रिकी हैं और बहुत मज़ेदार हैं, तो आपको मज़ा भी आएगा खेलने में। बट एक्साइटमेंट में मत बह जाइएगा, थोड़ा सोच समझ कर आंसर करिएगा। So all the best to all the participants.
Thank you.
Yeah. So now let me call upon the quiz master of today who needs no introduction. Father Anand, आइए और अपने सवाल का पिटारा खोलिए। तो देखते हैं आज के क्या सवाल है। Please put your hands together for Father Anand.
So thank you Missus Swami और welcome once again to one and only Atmadarshan National Family Bible Quiz. हमारे पास uh, चार टीम्स तैयार हैं आज के सवाल को लेने के लिए, जवाब देने के लिए। और इस बार हम आप सबों के लिए बड़े ही मजेदार चार राउंड्स लेके आए हैं। सर्वप्रथम राउंड है पहचानो कौन। पहचानो कौन, जिस पर मैं आपको चार क्लूज दूंगा जिससे आप पवित्र बाइबल से एक कैरेक्टर को पहचानना है।
आपकी स्क्रीन में पहला क्लू आएगा, वो क्लू आते ही अगर आप जवाब देना चाहे तो स्वागत है। सही होने पर आपको बीस पॉइंट मिलेंगे और गलत होने से आपको माइनस फाइव। अगर आपको क्लू से समझ नहीं आया तो you can ask for the next clue, दूसरा क्लू के लिए पूछ सकते हैं जिस पर माइनस मार्किंग नहीं है। और सेकंड क्लू के साथ में अगर जवाब देना चाहे तो स्वागत है। सही जवाब के लिए पंद्रह, गलत जवाब के लिए दस। और इस प्रकार अगर आपको वो क्लू से भी नहीं समझ आया, मैं I will give you the third clue, तीसरा क्लू दूंगा, उस पे आप जवाब देना तो जवाब दे सकते हैं, आपको दस मार्क मिलेंगे और आपसे अगर गलत जवाब हुआ तो पंद्रह मार्क कटेगा। और उसके बाद में आपके सबसे लास्ट क्लू मिलेगा, फोर्थ क्लू, जिस पर आपको और क्लू मांगने का गुंजाइश नहीं है, जवाब देना है। आए तो भी सही, नहीं आए तो भी सही। सही जवाब के लिए पांच पॉइंट, गलत जवाब के लिए ट्वेंटी पॉइंट्स माइनस। क्लियर? किसके साथ शुरुआत करें? कौन तैयार है? हम सेंट मार्क से शुरुआत करते हैं इस बार, सेंट लूक से शुरुआत करते हैं। ठीक है, सेंट लूक से शुरुआत करते हैं। The first round, पहचानो कौन। कंप्यूटर चार्ली जी, टीम लूक के लिए उनका सवाल का पहला क्लू दिया जाए। पहला क्लू है, बेथानिया में काफी धनवान था। सेकंड क्लू, मेरा घर हमेशा अतिथियों के लिए तैयार था।
Cornelius,
गलत, गलत आंसर। मैं थर्ड क्लू दे रहा हूं, यीशु ने दुख में मेरे लिए आंसू बहाया। यीशु ने दुख में मेरे लिए आंसू बहाए।
Lazarus,
बिल्कुल सही जवाब, बिल्कुल सही जवाब। लेकिन पहला जो है आपने गलत बोला और सेकंड में सही कहा, और इसलिए आपको नहीं मिलता है कोई points. Okay, we go to Saint John. तैयार हैं?
यस।
ओके, सेकंड सवाल। कंप्यूटर जी, सेंट जॉन को उनका सवाल का फर्स्ट क्लू दिया जाए। संभवतः सबसे कम उम्र का शिष्य।
योहन।
बिल्कुल सही जवाब, बिल्कुल सही जवाब, और आपको मिल रहा है ट्वेंटी पॉइंट्स। सेंट मैथ्यू तैयार है? ओके, कंप्यूटर चार्ली जी, सेंट मैथ्यू को उनका फर्स्ट क्लू दिया जाए। लोग मुझे एक अद्भुत उपाधि से बुलाते हैं, अच्छे और बुरे का मिश्रण। सेकेंड क्लू, पर्वत पर यीशु से मुलाकात हुई थी।
यीशु क्रिस्त का रूपांतरण हुआ था।
गलत जवाब, माइनस टेन। तीसरा क्लू है, उस दौर का सबसे क्रूर सजा मिली थी, लेकिन उस सजा ने मेरी किस्मत हमेशा के लिए बदल दी। Time up. आप में से कोई ट्राई करना चाहेंगे? हालांकि आपको जवाब के लिए मार्क्स तो नहीं मिलेंगे, पर फिर भी किसके बारे में बताया जा रहा है? नहीं समझ आया? पश्चातापी डाकू, पश्चातापी डाकू के बारे में बताया जा रहा है। हालांकि उन्होंने एक गलत और लास्ट में जवाब नहीं दिया, पर फिर भी आपको twenty minus. Okay, question number चार, सेंट मार्क तैयार हैं? ओके, सेंट मार्क के लिए उनका फर्स्ट क्लू दिया जाए। वो संपूर्ण बाइबल में सबसे लोकप्रिय पात्र है। सेकंड क्लू दिया जाए, यहूदियों ने यीशु के साथ इनके नाम पर भी बहस की।
थर्ड क्लू, ईश्वर का सबसे वफादार दोस्त कहा जाता है ईश्वर का। The last clue, उसकी गोद यहूदियों के लिए स्वर्ग है। और इसका जवाब है इब्राहिम। वह संपूर्ण बाइबल में सबसे लोकप्रिय पात्र है। इसके साथ आपको भी माइनस ट्वेंटी। और इसी के साथ साथ हमारा फर्स्ट राउंड पहचानो कौन का समापन हुआ है, लेकिन ऐसा नहीं कहूंगा कि आपने बहुत अच्छा खेला है, ज्यादा उम्मीदें थी, पर चलिए हम सुनते हैं इस राउंड के बाद आपका मार्क्स। मैं बुलाना चाहूंगा मिस आरती से कि आप हमारे स्कोर हमें बताएं।
At the end of round one, Saint Matthew minus twenty, Saint Mark minus twenty, Saint Luke zero, Saint John with twenty points.
तो आइए, आपका स्वागत है और इस round the lucky wheel round, wheel घुमाओ अपना प्रश्न पाओ। अभी नहीं, पहले मैं एक्सप्लेन करूं। यहां पर मेरे पास में आठ सवाल है, वो आप सबों के लिए है। मैं इस सवाल चार चार के ग्रुप में, बैच में क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज आपसे पूछने वाला हूं। हर टीम को दो सवाल मिलेंगे और इस राउंड में नो माइनस मार्किंग। और ये सवाल अगर जिस टीम से पूछा गया वो जवाब नहीं दे पाए तो वो पास ऑन कर लेंगे, क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज। और राइट आंसर के लिए जिनसे पूछा गया उन्हें ट्वेंटी पॉइंट्स मिलेंगे, जो पास किया गया उसका सिर्फ दस पॉइंट रहेगा। आप देखेंगे हमारे व्हील में एक जैकपॉट सवाल का भी जगह है। आप घुमाने के बाद अगर आप जैकपॉट में रुक गए तो आपसे मैं एक जो सवाल पूछूंगा जिसके लिए आपको तीस नंबर मिलेंगे। पास ऑन कर गया सिर्फ दस मार्क मिलेंगे। क्लियर है? ओके, सेंट मैथ्यू से हम शुरुआत करते हैं। The lucky wheel round, wheel घुमाइए और अपना प्रश्न पाइए। व्हील घुमाया, आपका सवाल आपके स्क्रीन पर। मेरे लिए तो जीवन है मसीह और मृत्यु है डैश। मेरे लिए तो जीवन है मसीह और मृत्यु है।
अनंत जीवन।
Pass on to Saint Mark.
मेरे लिए तो जीवन है मसीह और मृत्यु है उसकी पूर्ण प्राप्ति।
बिल्कुल सही जवाब। आप इसका रेफरेंस बोल सकती हैं, कोई भी इसका रेफरेंस आपको पता होगा।
फिलिपियों के नाम पत्र अध्याय एक वचन संख्या सत्तावीस इक्कीस सॉरी।
इक्कीस, हालांकि ये पास ऑन नहीं है, आपको उसका दस पॉइंट मिल जा रहा है। सो फर्स्ट क्वेश्चन के बाद सेंट मार्क आप व्हील घुमाएंगे और अपना जैकपॉट लेंगे। ओके, व्हील घुमाइए, आपका किस्मत देख लीजिए। व्हील घुमाया है और व्हील रुका है तीन पर। कंप्यूटर चार्ली जी, सेंट मार्क को उनका सवाल दिया जाए। आपने ईसा मसीह को डैश के रूप में स्वीकार किया है।
आपने ईसा मसीह को उद्धारकर्ता के रूप में स्वीकार किया है।
Pass on to Saint Luke,
मुक्तिदाता के रूप में स्वीकार।
pass on to Saint John.
आपने ईसा मसीह को प्रभु के रूप में स्वीकार किया।
बिल्कुल सही जवाब, and Saint John gets ten points. बहुत सही। सेंट जॉन के नंबर्स बढ़ते हुए बहुत अच्छा खेल रहे हैं इस क्विज में। आइए हम सेंट लूक की ओर बढ़ते हैं। सेंट लूक अपना व्हील घुमाने के लिए तैयार?
जी।
ओके, सेंट लूक व्हील घुमाइए।
चार आए हैं, लेकिन यह प्रश्न पूछा गया है, इसलिए आपसे पांचवा प्रश्न पूछते हैं। क्योंकि पाप का वेतन मृत्यु है, रेफरेंस दे दीजिए। पाप का वेतन मृत्यु है, reference.
Romans six seven.
Passing on to Saint John, passing on to Saint Matthew, passing on to Saint Mark. Question closes there. Actually it is Romeo के नाम लिखित पत्र अध्याय छह पद संख्या तेईस। तो इसलिए I'll give you fifteen points for this, क्योंकि आपसे सवाल पूछा गया है सिक्स ट्वेंटी थ्री, आपको fifteen points. So Saint John wheel घुमाने के लिए तैयार हैं?
यस।
और व्हील घुमा के कौन सा सवाल लोगे?
पता नहीं। <laughs>
जैकपॉट नहीं चाहिए?
आएगा जब लेंगे।
आ, तो व्हील घुमाइए। सेवन, लकी क्वेश्चन। कंगाल विधवा ने कितने अथेले खजाने में डाले थे?
उनके जीवन के पूरी कमाई हुई फिर।
वो तो ठीक है, कितने अधेले?
दो अधेले।
बिल्कुल सही जवाब। रेफरेंस दे सकते हैं? ओके, रेफरेंस का वैसे सवाल भी नहीं था, किसी को आता हो?
Saint Mark.
Yes, that's right, it is twelve forty two. However team Saint John ने पूरा जो जितने अधेले हैं उसका जवाब तो दिए हैं, तो आपको मिलता है total twenty points. Saint John, well done, good going, क्या बात है। इसलिए मैं आपको एक और सवाल पूछने के लिए मौका दे रहा हूं। इस बार क्या लेंगे? जैकपॉट नहीं लेंगे?
ऊपर वाले देंगे तो ले लेंगे।
ओ, आपको इच्छा नहीं है?
इच्छा है पर आए जब तो।
अच्छा ठीक है, देख लेते हैं। व्हील घुमाइए आपकी इच्छा के अनुसार। हालांकि चार तो हो गए हैं, इसलिए आपसे पांचवा नंबर भी हो गया है। छठा सवाल पूछा जा रहा है। कंप्यूटर चाली जी, सेंट जॉन को उनका सवाल दिया जाए। जो लोग मसीह के हैं उन्होंने अपनी वासनाओं तथा कामनाओं सहित अपने शरीर को क्या कर दिया है?
जो लोग मसीह के हैं उन्होंने अपनी वासनाओं तथा कामनाओं सहित अपने शरीर को क्या कर दिया है?
विनाश कर दिया।
Question passes to Saint Luke.
मसीह के साथ क्रूस पर चढ़ा दिया है।
बिल्कुल सही जवाब और आपको मिल रहा है total ten points. So well played Saint Luke. अभी जैकपॉट लेंगे, कोशिश करेंगे।
जी।
Okay, try your luck, wheel घुमाइए और जैकपॉट जीतिए। जैकपॉट आ रहा है, जैकपॉट जा रहा है, जैकपॉट मिस हो गया है थोड़ा सा, खैर कोई बात नहीं। Let be a lucky question to you. The first question, computer Charlie ji, उनके स्क्रीन में उनका सवाल दिया जाए। जिससे ईसा का नाम सुनकर आकाश, पृथ्वी तथा अधोलोक के सब निवासी घुटने टेके। रेफरेंस, ये बहुत ही फेमस कोटेशन है।
Philippians two seventeen और I think eighteen.
Question comes to Saint Mark.
Romeo.
Question goes to Saint Matthew. Question comes to Saint John.
फिलिपियों के नाम पत्र अध्याय दो वचन संख्या दस।
वचन संज्ञा,
दस।
that is completely correct, but सवाल आपसे था तो अगेन आपको पंद्रह मार्क्स मिल रहा है और आधा मार्क उनको भी, सेंट जॉन को फाइव पॉइंट्स। फिलिपियों के नाम संत पौलुस का पत्र अध्याय दो पद संख्या दस, to be very precise. Okay, well played, well played Saint Luke, well played Saint John. Saint Mark, धड़कनें तेज हो रहे हैं कि अभी तो लकी व्हील में से आपको जैकपॉट जीतना ही होगा। Okay okay, try your luck. Saint Mark को व्हील घुमाकर जैकपॉट दिया जाए। व्हील घूम रहा है, जैकपॉट आ रहा है, जैकपॉट आ गया है। आपकी इच्छा के अनुसार जैकपॉट आ गया है। प्रभु यीशु के बारह प्रेरितों के बारे में वर्णन कहां पर मिलता है? बारह प्रेरितों का नाम बताइए।
संत पेत्रुस,
Yes,
Andreas, Yakub,
yes, yes, yes,
Yohan, Philip, Bartholomew, Thomas, Matti, Thaddeus, Simon उत्साही, सिमोन कनानी,
yes, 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 yes,
यूदस इस्कारियोती, Bartholomew हो गया।
yes. Bartholomew. Reference, एक रेफरेंस ऑलरेडी आपने दिए हैं जो सही है।
नौ दस।
नहीं, मैथ्यू तो आपको हो गया है, और कहीं पर है बाइबल में?
जी, लूका रचित सुसमाचार,
कहां पर? Yes, okay, that's it. एक डिसाइपल का नाम आप चूक गए, वो है याकूब, और सेंट मार्क में भी ये दिया गया है। एक बार मैं बताना चाहूंगा कि अक्सर हमारे बाइबल को दो भागों में विभाजित किया है। इसको कहते हैं सिनॉप्टिक गॉस्पेल, जो मार्क, लूक एवं संत मत्ती, जिस पर तमाम चीजें एक प्रकार के होते हैं। सेंट जॉन उसके ठीक अलग रहता है और उस पर जो बातें कही गई है वो आप ये सिनॉप्टिक गॉस्पेल में नहीं पाए जाते हैं। तो अधिकांश चमत्कार, अधिकांश वर्णन, सब कुछ आपको तीनों गॉस्पेल में एक जैसे दिखेंगे, पर सेंट जॉन में बिल्कुल उसका अलग दिखेंगे। ये मैं आप सबों की जानकारी के लिए बता रहा हूं। और उसके साथ साथ एक और चीज बताना चाहूंगा, सबसे छोटा वाला गॉस्पेल कौन सा है?
संत मार्कुस।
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 संत मार्कुस जो है उसको कहते हैं सोर्स गॉस्पेल, पहले लिखे जाने वाला गॉस्पेल। और संत मार्कुस का ये गॉस्पेल को लेकर देखकर मत्ती और लूकस ने अपने सुसमाचारों का वर्णन किया है। थोड़ी सी बैकग्राउंड जानकारी पवित्र बाइबल के बारे में। आपके मार्ग पर आते हैं। और jackpot question, I give you twenty five points. Okay, किस्मत वाले रहे आप। इस राउंड का सबसे लास्ट सवाल, व्हील घुमाकर अपने किस्मत ट्राई करने करना चाहेंगे। जैकपॉट जीतना है कि नहीं जीतना है? इनको मैंने बोला था जैकपॉट जीती, उन्होंने जीता था, आप भी जीतिएगा। घुमाइए।
two. Computer Charlie ji, Saint Matthew को उनका सवाल उनके स्क्रीन पर दिया जाए। फर्स्ट कोरिंथियन सेवन के अनुसार किसका अपने शरीर पर अधिकार नहीं? फर्स्ट कोरिंथियन सात के अनुसार किसका अपने शरीर पर अधिकार नहीं?
पाप का।
पाप का अधिकार नहीं। Question goes to Saint John, passes to Saint Luke.
पत्नी का अपने शरीर पर अधिकार नहीं है और पति का अपने शरीर पर अधिकार नहीं।
बिल्कुल सही जवाब, बिल्कुल सही जवाब। आपको दस पॉइंट इसके लिए मिलता है। इसी के साथ साथ ये इंटरेस्टिंग राउंड समाप्ति की ओर। Well played. चलिए अगर हम सुनते हैं कि अभी आप सबों का पॉइंट्स कितने हैं। Miss Aarti.
At the end of round two, Saint Matthew minus twenty, Saint Mark fifteen points, Saint Luke fifty points, Saint John fifty-five points.
So so, इसके साथ साथ हम देख रहे हैं कि दोनों Saint Luke and Saint John आपस में साथ में भी खड़े हैं। बहुत कांटे का टक्कर इनके बीच में हो रहा है और सेंट मार्क को और जैकपॉट जीतने की जरूरत है और सेंट मैथ्यू को और अपने आप को इंप्रूव करने की भी जरूरत है। इस खेल में बने रहने के लिए और भी मौका मैं दे रहा हूं। Next very traditional round, the buzzer round. Buzzer round के लिए मेरे पास में पांच सवाल है। एक स्ट्रेट क्वेश्चन मैं आपको आपसे पूछूंगा, उसका जवाब देना है। फिर एक चित्र पहेली है, फिर उसके बाद में एक वीडियो से रिलेटेड सवाल है, फिर एक पिक्चर दिखाकर फिर से चित्र पहेली है, फिर एक ऑडियो का सवाल है। सबका अलग अलग रूल्स है, तो मैं एक एक करके आपको बता दूंगा। और सबसे प्रथम मैं बताना चाहूंगा कि अगर आपको बजर राउंड में जीतना है तो बजर पर उंगली रखिए। सभी लोग तैयार हैं? Computer Charlie ji, the first question on your screen right now.
तुम दूसरों पर दोष लगाने के कारण डैश ठहराते हो। That is Saint Matthew.
तुम दूसरों पर दोष लगाने के कारण दोषी ठहराते हो।
अपने को दोषी ठहराते हो, but I give you twenty points. Saint Matthew gets twenty for the first question. बाकी लोग तैयार हैं? Saint Matthew भी inching up. Right now the second question ये है चित्र पहेली। मैं आपसे आपके स्क्रीन में एक पिक्चर दिखाऊंगा और आपको ये कौन सी घटना है इसके बारे में बताना है। ठीक बताने पर मैं आपको दस पॉइंट दूंगा, गलत बताने पर आपसे फाइव पॉइंट लूंगा। और उसके बाद में अगर आपका सही है तो मैं आपको दो अलग सवाल बोनस के रूप में और पूछूंगा जिसका कोई माइनस नहीं रहे। Clear? Okay, are you all ready? Where is your thumb? On the buzzer. Here it is, the Chitra Paheli on your screen right now. Mark.
समारी स्त्री का दृष्टांत।
Okay, your first answer is right. समारी स्त्री का दृष्टांत या समारी स्त्री से प्रभु की मुलाकात। स्थान बताइए, कहां पर उनकी मुलाकात हुई थी?
स्थान याकूब का कुआं।
बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। You get that right. Bible में कहां पर है?
यूहन्ना रचित सुसमाचार
यस,
अध्याय चार,
अध्याय चार। कहां से कहां तक कुछ आइडिया है?
एक से।
खैर मैं आपको पूरा नंबर दे रहा हूं, one to forty one, and you are absolutely right. Well done, Saint Mark. Matthew first, Mark second. I think next would be Luke in the sequence. Okay, ready है? Next is a video that is going to come on your screen. आपको इस दृश्य का पहचान करना है। उसके बाद में मैं आपसे अलग सवाल और पूछूंगा जवाब सही होने पर। Okay, ready all of you? Computer ji, Charlie, उनको उनका वीडियो दिखाया जाए।
Yes, Saint Mark. Saint Mark again.
प्रभु यीशु मसीह को गिरफ्तार करने के लिए आते हैं। संति।
Question passes to Saint Luke.
सूखे हाथ वाले व्यक्ति का दृष्टांत।
बिल्कुल सही जवाब। Minus five to Saint Mark, plus ten to Saint Luke. बाकी का सवाल है, ये चंगाई कहां पर होती है?
यरूशलेम में जो प्रार्थना भवन था,
Okay, I give you complete synagogue, सभागृह में।
सभागृह में,
ओके, तीसरा एवं अंतिम सवाल, ये कौन सा दिन था जब प्रभु ने इस व्यक्ति को चंगा किया?
सप्त का दिन था, विश्राम दिन, विश्राम सप्त दिन, साबत।
विश्राम, साबत का दिन। बिल्कुल सही। And you get twenty out of twenty, Saint Luke. Well played, Saint Luke. As I said, Matthew, Mark, Luke. चलिए अभी आपके फिर से चित्र पहेली है। मैं आपको एक ऑर्डिनरी चित्र दिखाऊंगा, आपके स्क्रीन पर होगा, और ये चित्र देखकर प्रभु की कौन सी शिक्षा उस पर आधारित है, उस शिक्षा के बारे में बताना है। फिर से ध्यान दें कि जो चित्र जो दिखाए वो आइडेंटिफाई करने की जरूरत नहीं है। जो चित्र से जो प्रभु की शिक्षा आ रही है वो शिक्षा मुझे बताना है। चित्र तो ऐसा ही कॉमन चित्र है, समझ गया? ओके कंप्यूटर जी, उनका सवाल, उनका चित्र उनके स्क्रीन पर इसी वक्त दिया जाए। सेंट लूक,
आ, कटीली झाड़ी बोने का दृष्टांत था, जिसमें प्रभु बताते हैं कि एक किसान के फसल में अच्छी फसलें भी हैं और एक बैरी आता है जो उसमें
बिल्कुल सही। Yes yes, you are you right. और
जंगली बीज का भी जंगली बीज वही है।
वो तो वही है। हाँ, और कोई शिक्षा है प्रभु के इनसे जुड़े?
कटीली झाड़ियों में जो बीज जब बो, किसान बोने निकला तो,
ओके, वो भी सही है। और कुछ है?
और एक गेहूं का दाना जब तक मरता नहीं, जब जब तक वो।
हाँ जी, बिल्कुल बिल्कुल सही है। आपको मिलता है twenty point. Saint Luke scores extremely well at this round. You get twenty.
ओके, बाकी सब लोग तैयार हैं? अंतिम सवाल बजर राउंड का, जिस पर आपको एक ऑडियो संदेश सुनाया जाएगा। ये किसने कहा ये बताना है। क्लियर है? रेडी? कंप्यूटर जी ऑडियो चलाया जाए।
मैं स्वर्ग को खुला और ईश्वर के दाहिने विराजमान मानव पुत्र को देख रहा हूं।
सेंट मार्क, Saint Mark,
स्तेफनुस।
बिल्कुल सही जवाब। And you get twenty. Well played. Saint Luke, Saint Mark, Saint Matthew. Saint John का ना थोड़ा बहुत अपने अकाउंट नहीं खोल पाए, खैर कोई बात नहीं। और उसी के साथ साथ we come to a conclusion of our buzzer round. उसके बाद आइए हम सुनते हैं आपके मार्क्स कितने हैं मिस आरती से।
At the end of round three, Saint Matthew with zero, Saint Mark with fifty points, Saint Luke leading with ninety points, Saint John fifty-five points.
Okay, well played every one of you. किस्मत अभी बदल सकता है। हमारे पास में एक बहुत ही मजेदार राउंड है जहां पर तकदीरें बदल गए हैं। जो पहले है वो पिछले हुए हैं, जो पिछले हुए हैं और जो पिछले हैं आगे भी हुए हैं। इसीलिए इसका नाम है the tricky round. The tricky round, इस पर आपसे मैं एक सवाल पूछूंगा, आप उसका जवाब दे सकते हैं अगर चाहे तो। सही जवाब देने से आपको बीस पॉइंट्स मिलेंगे, गलत जवाब देने से माइनस ट्वेंटी। अगर आपको लग रहा है कि आप किसी को सपोर्ट करना चाहिए, मुझे तो नहीं आ रहा, तो आप इस सवाल को किसी को पास ऑन कर सकते हैं। पर पास ऑन करने से एक नुकसान यह भी है कि ये जिसको भी पास किया जाता है उन्हें उसका जवाब देना ही है। सही हो सकता है, गलत हो सकता है। सही है तो प्लस ट्वेंटी, गलत है तो माइनस ट्वेंटी। हालांकि पास होने पर जिस टीम से पूछा गया है उन्हें माइनस नहीं होगा। ये दो तरह से आप इस्तेमाल कर सकते हैं, इसलिए इसको कहते हैं the tricky round. एक, किसी को फंसाने के लिए? मुझे तो इसका जवाब नहीं आ रहा, तो मैं दूसरों को भी आगे बढ़ने नहीं दूंगा। तो इसमें आप दूसरे को पास कर सकते हैं, ये उम्मीद से कि उनको ये जवाब नहीं आएगा। तो ऐसे भी उनका भी अगर जवाब गलत हो तो माइनस ट्वेंटी हो सकता है। तो this is why it's called the tricky one. Ready for the tricky one? Saint John तैयार है?
जी।
ओके कंप्यूटर जी, सेंट जॉन को उनका सवाल उनके स्क्रीन पर दिया जाए। सवाल आपका, यीशु ने बहत्तर शिष्यों से किसी के घर में प्रवेश करने पर उन्हें क्या कहने को कहा?
इस घर को शांति मिले।
बिल्कुल सही जवाब। आपने किसी को पास ऑन नहीं किया, खुद के लिए रखा। And you are right, you get twenty points plus twenty to Saint John. Saint Luke तैयार है? ओके, सेंट लूक तैयार है। कंप्यूटर जी, सेंट लूक को उनका सवाल उनके स्क्रीन पर दिया जाए। संत लूकस अध्याय चौबीस पद संख्या पचास इक्यावन के अनुसार यीशु ने अपने हाथ ऊपर उठाए और अपने शिष्यों को आशीर्वाद दिया। जब वह उन्हें आशीर्वाद दे रहा था तो क्या हुआ?
यीशु मसीह का आकाश खुल गया और यीशु मसीह का स्वर्गारोहण हुआ।
बिल्कुल सही, वो स्वर्ग में उठा लिए गए।
उठा लिया गया स्वर्गारोहण।
बिल्कुल सही जवाब, और आपको मिल रहा है twenty points. Well played Saint Luke. Saint Mark तैयार है? प्रेशर है थोड़ा है अभी, ओके कोई बात नहीं। सेंट मार्क के लिए उनका सवाल उनके स्क्रीन पर दिया जाए। कंप्यूटर जी, सवाल आपका, संत मत्ती तेरह फोर्टीन के अनुसार किसकी भविष्यवाणी पूरी हुई? तुम सुनते रहोगे परंतु नहीं समझते, तुम देखते रहोगे परंतु उन्हें नहीं दिखेगा। किसकी भविष्यवाणी थी?
नबी ईसाईस की भविष्यवाणी।
बिल्कुल सही जवाब, and you get twenty points. किसी को देना नहीं चाहे, जब खुद ही आए तो किसको देंगे ना, कोई बात नहीं। ओके सेंट मैथ्यू, जवाब आपको भी देना होगा अभी। देखिए तीनों ने जवाब दिया है। ओके सेंट मैथ्यू को उनका सवाल उनके स्क्रीन पर दिया जाए। विवाह भोज के दृष्टांत में राजा ने एक अतिथि को विवाहोत्सव में वस्त्र नहीं पहने के कारण बाहर कहां पर फेंक देने का आदेश दिया?
बंदी गृह में।
वो जवाब गलत है। बाहर अंधकार में फेंक देने को कहा। आपको आता था तो बताए क्यों नहीं?
हाँ, इसके साथ minus twenty two Saint Matthew. इस प्रकार इस राउंड का समापन यहां पर होते हैं। सबों ने बहुत अच्छी तरह से इस राउंड में परफॉर्म किया। Very specially Saint Luke, Saint John, Saint Mark, सबों ने बहुत अच्छी तरह से, सेंट मैथ्यू भी अच्छा परफॉर्म किया। Wish you all the very best. Back to Missus Swami for the proceedings.
Thank you so much Father Anand. तो दोस्तों, हम हमारे आज के एपिसोड के अंत में आ चुके हैं। आज आपने देखा होगा हमारा एपिसोड कितना मज़ेदार था। शुरुआत थोड़ी धीरे हुई, हमारी गाड़ी जो है फर्स्ट गियर की जगह रिवर्स गियर में चली गई थी एंड मैक्सिमम टीम्स ने नेगेटिव स्कोरिंग लिया, but thanks to the rounds ahead आप लोगों ने बहुत अच्छा परफॉर्म किया आगे एंड स्कोर किया, and specially in the last round आप लोगों ने सही आंसर दिया, कोई भी क्वेश्चन पास नहीं हुआ, and that is why we have these final scores with us. So जान लेते हैं क्या है हमारे आज के final scores. So first team Matthew से शुरू करेंगे। क्या लगता है कैसा रहा आपका परफॉर्मेंस?
ठीक नहीं रहा।
जी, और मुझे अफसोस हो रहा है ये बताने में दैट आपका फाइनल स्कोर है minus twenty points. Team Mark, आप बहुत अच्छा खेल रहे थे, one negative marking in the answer. Aunty ने थोड़ा जल्दी आंसर कर दिया है ना, एंड उनको बहुत बुरा भी लग रहा था उस बात का, थोड़ी डांट भी सुननी पड़ी आपकी तरफ से। And but you have got a decent score of seventy points. Team Luke, आपने बहुत अच्छी बढ़त दिखाई एंड बहुत कॉन्फिडेंटली आंसर किए in the next rounds and your final score is hundred and ten points. So congratulations to you. And team John, आप भी बहुत अच्छा खेल रहे थे, बस एक आध राउंड में I think answer नहीं किया बजर राउंड में, तो उस वजह से थोड़े से पॉइंट्स कम हो गए हैं, बट आपका स्कोर भी है seventy five points. So thanks to all the participants कि आप लोगों ने इतना अच्छा परफॉर्मेंस दिया, इतने अच्छे से आप तैयारी करके आए थे आज के इस एलिमिनेशन राउंड के लिए, एंड आपने प्रभु के वचन में इतनी रुचि दिखाई, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। एंड धन्यवाद हमारे सारे व्यूअर्स को जिन्होंने बैठकर हमारे इस एपिसोड का आनंद लिया और साथ में प्रभु के वचन के बारे में सीखा, उसे समझा। और अंत में बाइबल वचन के साथ एंड करना चाहूंगी। सेंट पेत्रुस के पहले पत्र अध्याय चार वाक्यांश आठ में लिखा है, और सबसे श्रेष्ठ बात यह है कि तुम एक दूसरे से प्रेम रखो, क्योंकि प्रेम सारे पापों को ढाक देता है। जी हाँ मेरे प्यारे दोस्तों, पूरी बाइबल का सार सिर्फ एक शब्द है और वो है प्रेम, क्योंकि ईश्वर ही प्रेम है और प्रेम ही ईश्वर है। तो अपने परिवार में प्यार बांटिए, अपने दोस्तों में प्यार बांटिए और जो आपको नहीं पसंद करते, जो आपसे प्यार नहीं करते हैं, उन्हें भी प्यार दिखाइए। यही प्रभु का वचन है, यही प्रभु का आदेश है। So stay tuned and keep watching Atmadarshan T V. Atmadarshan T V, उत्तर भारत की आत्मीय धड़कन atmadarshan.